स्वागत है आपके अपने YouTube channel iti Pathshala में। तो बच्चों, आज हम elevation of assemble flange coupling की drawing बनाएंगे। ये जो आपका क्वेश्चन है एनसीवीटी सप्लीमेंट्री एग्जाम 2022 का क्वेश्चन है, ठीक है। ये आपके सप्लीमेंट्री एग्जाम में क्वेश्चन आया था। तो इसमें आपको ये फ्लेंज की drawing गिवन थी, आपको इसको असेंबल करके कंप्लीट करना था, ठीक है। ये आपके फ्लेंज है, ये आपका राइट हैंड, ये लेफ्ट हैंड। तो आपको इसको ज्वाइन करके इसकी असेंबली को कंप्लीट करना था। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि फ्लेंज कपलिंग होती क्या है। तो ये क्या काम करती है, दो शाफ्ट को आपस में ज्वाइन करने के लिए हम फ्लेंज कपलिंग का यूज करते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करते हो, इस तरीके से दो शाफ्ट, एक ड्राइविंग शाफ्ट होती है, एक ड्रिवन शाफ्ट होती है, जिनको की की मदद से इस हब में फिट किया जाता है और नट बोल्ट की मदद से दोनों को फिक्स किया जाता है। तो ये क्या करता है, एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट पर पावर ट्रांसफर करने के लिए हम इस तरीके से फ्लेंज कपलिंग का यूज करते हैं। तो क्वेश्चन में हमें ये असेंबली कंप्लीट करनी थी फ्लेंज कपलिंग की, ठीक है। आपको क्या करना है, इन दोनों पार्ट्स को आपस में ज्वाइन करना है इस बोल्ट की मदद से। तो सबसे पहले क्या करोगे, आप अपनी drawing शीट पर इस तरीके से एक सेंट्रल एक्सिस ड्रॉ करोगे, उसके बीच में एक हल्की सी कच्ची लाइन ड्रॉ कर लोगे, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले ये आप ये हब वाला पार्ट बनाओगे, ये वाला पोर्शन। तो इसकी ऊंचाई हमें न्यूमेरिकल में क्वेश्चन में कितनी गिवन है, 37 mm, ठीक है। तो आपने सैंतीस एम एम की ऊंचाई पर इस तरीके से दो लाइन लगा लेनी है। नीचे वाली लाइन की लंबाई कितनी रही आपकी, 64 mm, क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक की लंबाई कितनी है, 32, तो बत्तीस बत्तीस चौसठ, तो कुल लंबाई कितनी रखोगे, 64। उसके बाद क्या करोगे, इसको दोनों तरफ से क्लोज कर दोगे, ठीक है। ये लाइन हल्की सी डार्क रखोगे, ग्रीन लाइन आपको बिल्कुल हल्की रखनी है। उसके बाद आप कहाँ से स्टार्ट करोगे, अब ये वाला पोर्शन आप ड्रॉ करोगे तो आपके इसके बीच में इस तरीके से एक रेक्टेंगुलर बना लेना है, ठीक है। इसकी ऊंचाई कितनी रखनी है, 80, और आपको कहाँ से पता चला, आपको ये डायमेंशन कितनी गिवन है, 80 mm, और ये जो लंबाई है वो कितनी है, 18, ठीक है। तो इधर भी कितनी होगी, 18, तो तो, तो टोटल कितनी हुई, 36 mm। तो आपको एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बना लेना बिल्कुल बीच में, 80 mm ऊंचाई और ये चौड़ाई कितनी रखनी है, 36 mm। उसके बाद आप ये वाली लाइन क्या करोगे, डार्क कर दोगे, ठीक है। ऊपर वाली लाइन आप इस पोर्शन तक डार्क करोगे और नीचे वाली लाइन जो इसकी सेंट्रल एक्सिस थी वहां तक डार्क कर दोगे। उसके बाद इसके अंदर आप दो लाइन और लगाओगे, ठीक है। ये वाली जो लाइन कितने पर है, 12 mm पर, ठीक है। इस कॉर्नर पॉइंट से इधर कितना था, 12 mm, तो आप इधर से 12 mm की दूरी पर हल्की लाइन लगा लोगे इस तरीके से। उसके बाद जो ऊपर वाली लाइन है उसको डार्क कर लोगे और नीचे वाली लाइन है, ये बाहर वाली लाइन थी जो हमारी हब की, यहाँ तक इसको कैसे रखोगे, डॉटेड कर लोगे, ठीक है। ऊपर वाली डार्क रखनी है क्योंकि ऊपर वाला पोर्शन क्या है, सेक्शनिक वाला पार्ट है, उसके अंदर हैचिंग लाइन आएगी, वो कटा हुआ हिस्सा है, ठीक है। नीचे ये क्या है, हिडन पार्ट्स है, तो यहाँ पर आपको अपनी लाइन क्या रखनी है, डॉटेड रखनी है। उसके बाद क्या करोगे, अब आपको यहाँ पर ये बोल्ट वाला पोर्शन बनाना है, ये होल बनाने है इसके अंदर। तो दोनों होल के बीच की दूरी कितनी है, छप्पन एम एम है, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हैं, सेंट्रल एक्सिस से 28 एम एम ऊपर और 28 एम एम नीचे, ठीक है। जाकर यहाँ पर आपने अपनी सेंट्रल एक्सिस ड्रॉ कर लेनी है बोल्ट के लिए, क्योंकि ये कुल लंबाई कितनी थी, छप्पन, ठीक है। तो छप्पन है तो सेंटर से कितने, 28 ऊपर और 28 नीचे। तो हम ये जो हमारी सेंट्रल एक्सिस थी इससे 28 ऊपर गए और 28 नीचे आए, यहाँ पर हमने सेंट्रल एक्सिस ड्रॉ कर ली। उसके बाद आपको बोल्ट की डायमेंशन नीचे गिवन है, ठीक है। तो इसकी यहाँ से जो सैंक है इसका कितनी लंबाई है, 30 एम एम। तो आपको इस वाली लाइन से जो ये अंदर लाइन है अंदर की तरफ 30 एम एम की लंबाई तक, और जो डाया कितना रखना है 6 एम एम, यहाँ पे कितना लिखा हुआ एम सिक्स, तो मतलब डाया कितना रखना आपको 6। तो सेंट्रल एक्सिस से 3 एम एम ऊपर 3 एम एम नीचे, इस तरीके से आपको 30 एम एम की लाइन कंप्लीट कर देनी है। लास्ट में यहाँ पे जाके टच हो जाएगा। उसके बाद अब आपको इसका ये हेड वाला पोर्शन कंप्लीट करना है। तो हेड वाला पोर्शन क्या कैसे कंप्लीट करोगे, जो आपने ये सैंक बनाया था इसको आगे एक्सटेंड कर दोगे। तो ये जो जितना डाई आपने यहाँ पर लिया था लगभग उसका आधा इस तरफ और आधा, ठीक है, तीन तीन एम एम इधर कर लेना। इस तरीके से आपने दो लाइन लगा लेनी है। उसके बाद दूसरी तरफ भी, क्योंकि दूसरी तरफ हम क्या फिट करेंगे, ये नट फिट करेंगे, ठीक है। तो इसको आगे एक्सटेंड करके लिया, हमारा कितना था बीच में छह एम एम जो सैंक का डाया था, ठीक है। तो हमने क्या करा, इसका आधा कर लेना आपको, लगभग तीन एम एम ऊपर इस तरीके से लाइन लगा लेनी है और यहाँ पर तीन एम एम नीचे इस तरीके से लाइन लगा लेनी है। ऊपर लाइन आपको डार्क रखनी है, ठीक है, और नीचे किस तरीके से रखनी है, सभी लाइनें आपको डॉटेड रखनी है। उसके बाद आप फ्री एंड के ऊपर कर्व बना दोगे, ठीक है। यहाँ पर आपने क्या कर देना, ये कर्व बना देनी है, ठीक है। ये गोलाई दे देनी है आपको, ये गोलाई आपको फ्री एंड दे देनी है। अब आप क्या करोगे, ये जो कॉर्नर पॉइंट है, ठीक है, ये कॉर्नर पॉइंट कंप्लीट करोगे। तो इसकी डायमेंशन हम हमें गिवन नहीं है, तो आप अपनी डायमेंशन एज्यूम कर सकते हो। तो लगभग डेढ़ एम एम के गैप पर आपने इस तरीके से चारों कोनों पर लाइन लगा देनी है, ठीक है। नीचे लाइनें आपको डॉटेड रखनी है, डैश डैश में रखनी है हिडन लाइंस के तौर पर, और ऊपर डार्क रखनी है। उसके बाद जो ये वाली लाइन है आपकी, ठीक है, इन लाइनों को क्या करोगे आप, डार्क कर दोगे, ठीक है। ये लाइनें डार्क करने के बाद अब आपके पास क्या बचा, ये अंदर जो लाइनें बनी हुई है, ठीक है, ये जो हब के अंदर होल बना हुआ था और शाफ्ट का बना हुआ था, ये हमें डायमेंशन गिवन नहीं है, ये डायमेंशन मिसिंग है। तो आप अपनी तरफ से अज्यूम कर सकते हो, ये क्वेश्चन में मेंशन था कि मिसिंग डायमेंशन आप अज्यूम कर सकते हो। तो हमने इसके अंदर दो लाइनें लगा ली, ठीक है। ये इसके अंदर जो शाफ्ट शो करने के लिए नीचे वाली लाइन आपको डैश डैश रखनी है और ऊपर वाली लाइन डार्क रखनी है, ठीक है। तो हमने इसकी डायमेंशन कितनी अज्यूम कर ली, 16 एम एम, और ऊपर ये जो मार्जिन है होल से वो कितना हमें क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, वो कितना 1.2 एम एम। तो इस लाइन से ऊपर की तरफ 1.2 एम एम की दूरी पर आपको एक लाइन और ड्रॉ कर देनी है।
इतनी drawing बनाने के बाद अब आप क्या करोगे, इसके अंदर हैचिंग लाइन बनाओगे, ठीक है। ये जो टेढ़ी लाइन देख रहे हो आपकी हैचिंग लाइन है, तो आपको 45 डिग्री के एंगल पर इस तरीके से हैचिंग लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो आइए बच्चों, आपको समझ में आ गया होगा। IT संबंधी सब प्रकार की अपडेट पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल iti pathshala के साथ बने रहिए। Thank you.